And welcome to my YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग Karl mainhim के विषय में बात करेंगे। Karl mainhim कौन थे और इनका जो कॉन्सेप्ट था, जो थ्योरीज थे इनके इनके विषय में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। तो ये हम पहले मैं आप लोग को ये बता दूं कि Karl mainhim हमें कौन से कोर्स में पढ़ना है। तो अगर आप लोग मेरे वीडियोस नहीं देख रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग इसे देखिए, क्योंकि मैंने इसमें सारा syllabus जो है हमारा वो मैंने डाला है इसमें, और टॉपिक्स और कौन से कोर्स में क्या-क्या पढ़ना है हमें वो सब मैंने डाला है। तो फर्स्ट कोर्स जो हमारा मॉडर्न सोशियोलॉजिकल थॉट, उसमें पांच थिंकर्स को हमें पढ़ना है, जिसमें कार्ल मार्क्स फर्स्ट है, सेकंड है मैक्स वेबर, थर्ड है सी एच कूले और फोर्थ है Karl mainhim और फिफ्थ है पिट्रिम सोरोकिन। जिसमें मैंने कार्ल मार्क्स के सारे वीडियोस, नोट्स दोनों दे दिए हैं और ये मैक्स वेबर का भी सारे नोट्स मैंने दे दिया आप लोग को और उसको उनको समझा भी दिया है। और आज की इस वीडियो में हम लोग इनको Karl mainhim को समझेंगे और इसके बाद से हम सी एच कूले और लास्ट पीटरम सोरोकिन की बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग इनका Karl mainhim का इनका जो नॉलेज था, knowledge of sociology of culture था इनका जो, उसके विषय में हम लोग समझेंगे कि क्या है। तो हम सबसे पहले हम ये देखेंगे कि Karl mainhim की आ, उनका जो जन्म था Karl mainhim का, वो 27 मार्च अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को हुआ था और इनकी मृत्यु 9 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हुई थी। इनको अगर सिंपल भाषा में हम देखें तो हम इन्हें, हम इन्हें जर्मन सोशियोलॉजिस्ट के नाम से भी जानते हैं। और इनकी जो फेमस बुक थी वो थी Utopia, sorry ideology and Utopia, और sociology of knowledge की वजह से ये काफ़ी फेमस हुए हैं। और ये sociology of knowledge हुआ और sociology ऑफ कल्चर हुआ, ये सब इनका ही है, इन्होंने ही दिया था Karl mainhim ने। तो mainhim कहते हैं कि इनका जो इन्होंने ये जो ideology of sorry ideology of जो Utopia है इनका, Ideology में ये बताते हैं कि मनुष्य का, इनके अनुसार, mainhim के अनुसार कि कोई भी सोच, जो भी मतलब कोई भी सोच होती है या कोई भी विचारधारा जो एक संरचनात्मक ढांचे के भीतर अन्य सामाजिक गतिविधियों से संबंधित होते हैं, यानी कि जो हमारी सोच है वो, वो एक ऐसे संरचनात्मक ढांचे से प्रभावित या मतलब कोई संरचनात्मक ढांचा है, स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर है कोई, जिसकी वजह से हम हमारे जो आइडियाज़ है वो चेंज होते हैं या उससे इफ़ेक्ट होते हैं। तो इसी बुक में उन्होंने इसके विषय में बात की थी। तो हम देखते हैं कि इनकी जो पुस्तक थी जर्मन, जो इनकी पुस्तक थी Ideology and Utopia, वो 1929 में ये जर्मन भाषा में इन्होंने इसको लिखा था और उसके बाद इन्होंने उसको 1936 में इंग्लिश भाषा में पब्लिश किया था। तो ये क्वेश्चन हमारा ऑब्जेक्टिव के थ्रू आ सकता है, सो आप लोग इसे देख लीजिएगा।
अब उसी में आर्ग्यू करते हुए इन्होंने Ideology of Utopia के बारे में कहते हैं कि Ideology जो होती है, Ideology जो होती है वो रिप्रेजेंटेटिव होती है ऑफ, अगर हम बात करें वो किस चीज़ का रिप्रेजेंटेटिव होती है तो of the true nature of a society and that is trying to achieve utopia. और जो कि Utopia को प्राप्त करने में उसके विचार जो हैं वो जो हमारे आइडियाज़ हैं वो सहायक होते हैं, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो अब हम इनके कुछ बुक्स को देख लेते हैं जो इन्होंने दिया है। तो आप लोग इसे ध्यान से पढ़ लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन आते हैं इस पे, कौन से ईयर में कौन सा बुक हुआ था। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इनका पहला है Ideology in Utopia, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये आप लोग को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे ध्यान से देख लीजिएगा। और फिर देख लेते हैं कि sociology and politics education 1930 है, स्ट्रक्चर ऑफ थिंकिंग 1980 है और man and society in in an age of reconstruction conservative conservative in contribution to the sociology of knowledge 1986। तो ये चारों पांचों बुक्स जो इनके हैं इसको आप लोग देख लीजिएगा because it's also was most most important. तो सब अब इसके बाद हम बात करेंगे कि Ideology of Utopia में इन्होंने sociology of knowledge की बात की है। Ideology of knowledge में ही इन्होंने sociology sorry ideology of utopia में ही इन्होंने sociology of knowledge की बात की है कि ज्ञान का समाजशास्त्र क्या है। तो सबसे पहले ये जो दो वर्ड है Ideology and Utopia, तो इसको हम देखते हैं कि ये क्या है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो कोई भी कॉन्सेप्ट हमारा होता है, जो हमारे कॉन्सेप्ट है, जैसे कि हमारी विचारधारा, हमारे अनुमान और हम जो चीज़ का कल्पना करते हैं, ये सब एक समूह होता है जो सही भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। मतलब ऐसा थोड़ी ना कि जो हम कल्पना कर रहे हैं वो सही ही हो, और ऐसा भी नहीं है कि जो हम कल्पना कर रहे हैं वो सही ना हो। तो इसी की बात ये करते हैं कि हम जो कल्पना करते हैं, हम जो सोचते हैं, हम जो अनुमान करते हैं, हमारे जो विचार होते हैं, वो ऐसा नहीं कि वो हमेशा सही हो या हमेशा गलत हो। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि विश्व समाज तथा मानव के प्रति देखने का दृष्टिकोण तथा विचारों को संपूर्ण व्यवस्था जिसकी प्रामाणिकता का परीक्षण प्रत्यक्ष आत्म विज्ञान के दायरे से परे होते हैं, विचारधारा कहलाती है। क्लियर हुआ? फिर देखते हैं कि विचारधाराएं विचारों, अनुमान और कल्पनाओं का एक समूह होता है। ये सही भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, दोनों होता है। तीसरा देखते हैं कि यह सामाजिक घटनाओं को सरल बनाने और उन्हें समझने में हमारी सहायता करती है। जैसे कि फांसीवाद हुआ, साम्यवाद हुआ और पूंजीवाद हुआ। ये बीसवीं सदी की तीन प्रमुख विचारधाराएँ रही हैं, ये तीनों। ये भी आ सकता है क्वेश्चन, आप लोग इसे भी एज ए ऑब्जेक्टिव आप इसे रिमेंबर रख सकते हैं। सो, अगर पूंजीवाद की बात करें तो पूंजीवाद हम देख लेते हैं कि जो पूंजीवाद जो था वो मार्क्स ने इसे किस बेस पर दिया था, तो वो था economic base. Economic base, base पर ही मार्क्स ने इस, इसका बात किया था। उन्होंने इसी आधार पर इसे दो पार्ट में डिवाइड किया था। पूंजीवाद को उन्होंने दो पार्ट में डिवाइड किया, जिसमें पहला था सर्वहारा और दूसरा था बुर्जुआ। तो वो ये कौन है, सर्वहारा कौन है और बुर्जुआ कौन है, अगर हम इसकी बात करें तो हम देखते हैं कि जो सर्वहारा है यानी कि जो हमारा फूड ऑफ प्रोडक्शन है उस पर जिसका कंट्रोल है वही वहाँ का स्वामी है, वही सर्वहारा है, मतलब वहाँ का स्वामी है जिस जिसका फूड ऑफ प्रोडक्शन पे कंट्रोल है। देखिए ये सब मैं पूंजीवाद और ये सब मैंने समझाया है पीछे वीडियो में, फुल एक्सप्लेन करके इसको समझाया। आप लोग अगर वहाँ पे इसको देखे होंगे तो आई थिंक मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी पड़ेगी कि फूड ऑफ प्रोडक्शन मुझे हम लोग को क्यों चाहिए, फूड ऑफ प्रोडक्शन होने से कोई कैसे स्वामी हो सकता है, मतलब कैसे राजा हो सकता है, कैसे कोई उसके अधिकार में कार्य कर सकता है। तो ये सब मैंने अपने पीछे के वीडियो में बताया, आप लोगों से देख लीजिए। सो, हाँ, तो हम बता रहे थे कि फूड ऑफ प्रोडक्शन पे जिसका कंट्रोल है वो सर्वहारा है और जिसका फूड ऑफ प्रोडक्शन पे कंट्रोल नहीं होता है वो बुर्जुआ कहलाते हैं। क्लियर? अब हम बात करेंगे कि यूटोपिया क्या है। तो यूटोपिया की हिंदी हो गई आदर्श लोक। आदर्श लोक से ही कुछ समझ में, कुछ तो माइंड में आ रहा है ना कि अगर, अगर हम बात करें कि यूटोपिया से क्या होता है, तो यूटोपिया से यूटोपिया जो है यह विचार एक ऐसे आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत करती है जिसमें आपसी भेदभाव, मनमुटाव, संघर्ष एवं प्रतिस्पर्धा जैसे तत्वों की तनिक भी गुंजाइश नहीं होती है। आदर्श लोक यूटोपिया का विचार सर्वप्रथम सर थॉमस मूर ने नाइनटीन सिक्सटीन में अपने इसी नाम के अपने एक ग्रंथ में प्रस्तुत की थी। मतलब कि सर थॉमस मूर ने उनका एक ग्रंथ था यूटोपिया, उसी में इन्होंने इस वर्ड को विकसित किया था, इसकी थिंक, इसके जो कॉन्सेप्ट थे उसको उन्होंने बताया था। और ये कौन से सन में पब्लिश हुआ था, 1960 में, तो 16 में। तो इसे आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। देखते हैं कि इन्होंने ऐसा समाज को, मतलब ऐसे समाज को सर्वगुण संपन्न हो, कार्ल मार्क्स ने कार्ल मार्क्स ने सोचा था कि जो हमारी भावी पीढ़ियां हैं वो सोचते थे कि भावी जो समय हमारा आने वाला है वो साम्यवादी हो। मतलब कार्ल मार्क्स एक वर्गविहीन और राज्यविहीन समाज की कल्पना करते थे कि ऐसा समाज हो जहाँ पे न न तो आ, मतलब वर्गविहीन हो, कोई किसी प्रकार का कोई वर्ग ना हो और राज्यविहीन हो, कि राज्य पर किसी प्रकार का कंट्रोल ना हो, मतलब कोई इस पे अप, अपनी अथॉरिटी ना जमाए। तो इस चीज़ पे उन्होंने बात किया था और उसी उसी बात को यूटोपिया में क्लियर किया गया है।
तो क्लियर हुआ कि Utopia, अगर अगर हमारे मन में ये क्वेश्चन आता है कि Utopia से क्या होता है, तो सिंपल हम बोल सकते हैं कि जो हमारी सोसाइटी है उसमें किसी भी प्रकार का भेदभाव, मनमुटाव, संघर्ष एवं प्रतिस्पर्धा आदि तत्वों की गुंजाइश न होना ही Utopia है। तो अब हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ये जो sociology of knowledge है, ये इनमें दो है, एक बिलीफ्स है, एक ट्रूथ है। इन दोनों को, इन दोनों से ही sociology of knowledge ready होता है। क्या क्या है? ट्रूथ है और बिलीफ्स है। तो ट्रूथ में क्या बताया गया कि ज्ञान अथवा चिंतन की उत्पत्ति कैसे होती है, इसके स्वरूप निर्धारण में समाज और संस्कृति की क्या भूमिका है, आदि विषयों को लेकर ज्ञान के समाजशास्त्र का जन्म हुआ। मतलब कि जो ज्ञान का ज्ञान का जो चिंतन है उसकी उत्पत्ति कैसे होती है, ठीक। और ये ट्रूथ और बिलीफ्स की अगर बात करें तो उसमें हम देखते हैं कि ज्ञान का समाजशास्त्र इस मान्यता पर आधारित है कि सभी प्रकार का ज्ञान यथा धार्मिक हो, दार्शनिक हो, कानूनी हो, राजनीतिक हो, ये सारे जो भी जिस भी प्रकार के हमारे ज्ञान है वो समाज की उपज है, वो हमारे सोसाइटी से ही हमें देखने को मिलती है। अर्थात कि जो ज्ञान के उद्भव है एवं उस, उसका जो डेवलपमेंट है वो तत्कालीन सामाजिक सांस्कृतिक कारकों कारकों का प्रभाव पड़ता है, मतलब उस पर सामाजिक कारकों का इफ़ेक्ट होता है। तो इस फिगर के ज़रिए भी I think आप लोग कुछ समझ सकते हैं, जैसे कि समाज का बदलता स्वरूप अगर हम देख लें कि क्या क्या है। तो पहले अगर हम देखते थे कि हमारी सोसाइटी कैसी थी, चाहे वो अगर हम बात कर ले पॉलिटिक्स से रिलेटेड तो भी पहले की अपेक्षा अभी की कंपेयर करें तो काफ़ी चेंजिंग्स हमें देखने की मिलती है। लाइफ स्टाइल की बात करें तो उसमें भी काफ़ी चेंजिंग्स है। और यानी कि मतलब जो भी थी, जो भी चीज़ें थी, एवरीथिंग, सब कुछ में बदलाव हुआ है और सब कुछ में बदलाव जो अभी हुआ है वो आगे भी होता रहेगा। तो mainhim के अनुसार mainhim के अनुसार समाज की जो तत्कालीन परिस्थितियाँ होती है उसी के अनुसार हमारी सोच भी बदलती रहती है। यानी कि अगर हम देख लें कि जो महात्मा गांधी थे या फिर राजा राम मोहन राय थे या रविंद्रनाथ टैगोर था टैगोर थे, ये जितने भी लोग थे वो उन लोगों ने उन उस उस समय जिस प्रकार की उनकी सोसाइटी थी, उस सोसाइटी को देखते हुए उन्होंने जो प्र, जो प्रथाएँ थी, मतलब जो कुप्रथाएँ थी, उसको उन्होंने हटाया उस समय के हिसाब से। लेकिन अगर उस समय के उस समय की जो सोसाइटी थी, उस समय के जो थिंग्स थे, उसको अगर हम अब ला के अपने सामने रखें, अभी अपने सामने, तो क्या होगा कि हमें लगेगा कि अरे यार ऐसा नहीं होना चाहिए। सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ तो हम महात्मा गांधी को भी गाली दे दे गाली देते हैं कभी-कभी। ऐसा होता है कि हाँ, जब हमारे हमारी खुद की जब आ, हमें नहीं लगता है कि ऐसा होना चाहिए तो हम महात्मा गांधी को भी गाली देते हैं, राजा राम मोहन राय को भी गाली देते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर को भी गाली देते हैं, सबको हम गालियाँ दे देते हैं। क्योंकि लेकिन उस समय जिस समय उन्होंने ये सारे अपने थिंग्स को रखे, इस सोसाइटी को चेंज करने की कोशिश की, उस समय क्या चल रहा था इस सोसाइटी में, क्यों उन्होंने ये ये चीज़ सोचा, ये तो उस समय का ही बता सकते हैं। यानी कि जो प्रेजेंट की स्थिति होती है, यही इन्होंने बताया कि जो प्रेजेंट की स्थिति हमारी होती है उसी के अनुसार हमारी सोच भी बदलती रहती है। मतलब सबसे इम्पॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो वो है आइडियाज़। आइडियाज़ ही हमारे सबसे इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए हमारी बॉडी है, सिंपल बॉडी है हमारी, बॉडी में हमारे मस्तिष्क है, मस्तिष्क है, मस्तिष्क का वर्क क्या है, सोचना, थिंक करना ना। तो थिंक वो किस तरह से कर रहा है, है तो हमारी बॉडी में, लेकिन वो उसी प्रकार का थिंक करेगा जिस प्रकार से हमारी समाज चल रही है, समाज को देखकर ही वो थिंक करेगा। हाँ, जैसे कि अगर लड़कियां घर से बाहर निकल रही है तो अभी तो बहुत सारी चीज़ चेंज हो गए हैं, लेकिन फिर भी एक लड़कियों के अंदर एक वो बना रहता है कि हमें दुपट्टा लेके ही घर से बाहर निकलना चाहिए। होता है ना कि हमें रात को थोड़ा जल्दी ही घर आ जाना चाहिए। हाँ, मानते हैं सुविधाएं बहुत हुई है, डेवलपमेंट बहुत हुए हैं, लेकिन जो चीज़ जो थिंग्स हुई हैं वो तो वही की वही है ना हमारी। वो तो इस इसी चीज़ की बात वो करते हैं कि जो हमारी प्रेजेंट की स्थिति है वही हमारी सोच है। तो सामान्य रूप में हम देख लेते हैं कि ज्ञान का समाजशास्त्र प्रत्यक्षतम ज्ञान मीमांसा की आलोचना से प्रेरित होता है। मानव जीवन परावर्तकता करता अनिश्चितता और समूहवादी व्यक्ति पर दृष्टिकोण से भरा होता है, जो ज्ञान की प्रामाणिकता को बदल देता है। इसके कारण निरपेक्ष ज्ञान के स्थान पर सापेक्ष ज्ञान की उत्पत्ति होती है। सो, इसमें मैंने नॉलेज ऑफ sociology को समझाने की पूरी कोशिश की है, ideology and Utopia जो है उसको भी। सो, आप लोग इसे देख लीजिएगा और इसके बाद से मैं Karl mainhim के नोट्स दे दूँगी, एक दो वीडियोस में नोट्स मैं कंप्लीट कर दूँगी और फिर मैं सी एच कूले पे बात करूँगी। So thank you so much. Please मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, आप लोग शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस चैनल पे बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, आप लोग उसे भी देखिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। Thank you so much.